हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम राफ्रेजरेशन एंड एयर कंडिस्निंग के अब्जेक्टिव कोश्चन्स पढ़ने वाले हैं जो आपके समस्टर एक्जाम के लिए काफी इंपोर्टेंट हैं तो फ्रेंट्स यहा के जितने भी इंपोर्टेंट आपके लिए अब्जेक्टिव कोश्चन्स हैं मैं उन्ही को लेकर आया हूँ तो फ्रेंट्स वीडियो के अन तक आप जरूर बने रहेगा और आपने इसके पहली की वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट मैंने पर्टिकुलर सब्चेट का कोश्चन्स पढ़ना है तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना साथ की तरह के लिटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को भी आप सेयर करेगा तो चलिए पहला कोश्चन आज का देखें फ्रेंट्स जो आपका पहला कोश्चन आप पूचा गया है यहां पर कोश्चन है कि CCL3F रैफरिजरेंट का नाम क्या होता है तो सबसे पहले आपका थोड़ा इंट्रोड़क्शन करा दूँ रैफरिजरेंट होता क्या है इसकी डेफिनिशन देख लीजिए फिर इसको हम पढ़ते हैं तो फ्रेंट्स जो आपका रैफरिजरेंट होता है वो एक प्रकार का पदार होता है चलिए एक बार में फिर से repeat कर दे रहा हूं जो फिरंट हमारा refrigerant होता है वो एक प्रकार का पदार्थ होता है जो expansion एवं vaporization के दौरान उस्मा को अवसूसित कर लेता है यानि कि उस्मा को absorb कर लेता है तथा condensation process के दौरान अवसूसित की गई उस्मा को यह वो क्या करता है बाहर कर देता है तो इसकी definition आप note कर लीजे चाहिए तो कि refrigerant एक प्रकार का प्रदार्थ होता है जो expansion एवं vaporization के दौरान उस्मा को अवसूसित करता है तथा संगनन यानि कि condensation process के दौरान अवसूसित की गई उस्मा को बाहर कर देता है वो हमारा refrigerant कहलाता है और जो हमारा refrigerant होता है वो system में refrigerant जो होगा वो एक उस्मा वाहक की तरह कारे करेगा यानि कि उस्मा को लाएगा और उस्मा को बाहर ले जाएगा तो वह ही आपका कहा गया कि हमारा refrigerant होता है वो एक उस्मा वाहक की तरह भी कारे करता है आप करता है आप से पूछ ले कि जो हमारे refrigerant होते है वो कितने प्रकार को होते है तो इस undertaking होते हैं आप से पूछ सकता है कि रैफ्रेजरेंट कितने प्रकार के होते हैं तो दो प्रकार के होते हैं एक प्रैमरी होता है एक सेकंडरी होता है और आप पूछले कि primary refrigerant के कितने प्रकार होते हैं तो वो होते हैं आपके 5 प्रकार के तो आप इन questions को जरूर नोट कर लिजेगा कि refrigerant का जो classification किया गया है वो two types का किया गया है एक प्रात्मिक refrigerant होता है एक हमारा दोतियक refrigerant होता है और जो हमारा primary refrigerant होगा उसके 5 types होंगे तो चलिए अपने पहले question पर आते हैं हमारा पहला question फ्रेंट से हाँ पर पूँचा गया है कि CCL3F refrigerant का नाम क्या है तो आप से इसका जो है chemical name पूँचा गया है और यहां पर chemical name तो नहीं पूँचा गया आपका यहां पर chemical formula पूँचा गया है लेकिन आपको इसका chemical name भी आना चाहिए मान लीजिए कि आपका chemical formula ना पूँचकर जो आपका है refrigerant संख्या न पूँच कर आप से सीधा chemical name पूँच ले तो आप जरूर याद रखिएगा तो यहाँ पर आपका question पहला है कि CCL3 जो refrigerant है इसका नाम क्या होता है यानि कि इसका refrigerant number पूँचा गया है हम से CCL3 F का तो सबसे पहले आप note करेंगे जो हमारा CCL3 F refrigerant होता है इसका सबसे पहले आप राशानिक नाम नोट करिएगा जो होता है आपका tri chloro mono fluoromethine एक पर फिर से नोट करिएगा जो हमारा CCL3 F refrigerant होता है इसका राशानिक नाम होगा आपका tri chloro mono fluoromethine तो आप इसको नोट कर लिजेगा अब देखते हैं कि इसका जो refrigerant number होता है वो कौन सा होता है तो जो हमारा CCL3 F refrigerant होता है इसका राशानिक नाम टाई, chloro, mono, fluoro होता है लेकिन बात करें आपके इसके refrigerant number की तो वो यहाँ पर आपका जो है चार option दिये गए हैं यहाँ पर आपका जो है option number C correct हो जाएगा यानि कि जो हमारा CCL3 F refrigerant होता है इसका जो refrigerant number होता है वो होता है R11 और आप से पूछ लेकि इसका जो है राशानिक नाम यानि chemical name क्या होता है तो वो होता है आपका ट्राइक लोरो मोनो फ्लोरो मीथेन तो यहाँ पर आपके दो कोस्टन तयार हो गए पहला तो आपका जो कोस्टन लिखा से पूंच सकता है और आप से पूंच सकता है कि CCL3 F refrigerant का जो है राशानिक नाम क्या होता है तो आप याद जरूर रखिएगा हमापर फ्रिंस आपके देखर कुछ और आप्षंदियेक हैं तो आर 21 जो reference नंबर होता है इसका राशानिक नाम आप लिए जयेगा यह आपका होता है डाई क्लोरो खिंप्रार नंवरो मीथेन तो इसका आप न नाम नूट करेंगे जो हमारा CHCL2F यानि की जो हमारा इसका केमिकल नेम हो जाएगा डाई फ्लोरो मोनो फ्लोरो मीथेन तो इसका भी आप नोट कर लेंगे R22 होता है इसका भी नोट करिएगा जिसका होता है मोनो क्लोरो डाई फ्लोरो मीथेन ये इसका केमिकल नेम होता है और बात करें इसके chemical formula की तो जिसका chemical formula अप्सेंट से नोट करिएगा R22 जिसका chemical name होता है monocloro-dye-fluoromethane इसका जो आप नोट करेंगे chemical formula ये हो जाएगा CHClF2 यानि की monofloro-dye-fluoromethane तो इसका आप नाम जरूर याद करिएगा कि जो हमारा monocloro-dye-fluoromethane होता है वो हमारा R22 होता है R14 का नोट करेंगे इसका होता है methyl chloride यानि की जो हमारा R14 refrigerant number होता है इसका chemical name methyl chloride होता है जिसका formula नोट कर लीजेगा इसका formula होगा आपका CH3Cl तो इसका formula याद करिएगा ये होगा CH3Cl चलिए next अपने question पे चलते हैं आपसे अगला question पूछा गया है कि R100 का राशायनिक नाम क्या होता है यहां पर आपसे R100 जो refrigerant number होता है उसका chemical name पूछा गया है तो आप इसका chemical name यहां पर चार option दिए गया है इसका chemical formula पूछा गया है आपका तो इसमें चार option दिए गया option A option B option C option D चलिए देखते हैं आपको आता है तो इसका answer कमेंट करिए मैं बताता हूं इसका answer इसके बाद चलिए बता देता हूं जो हमारा R100 refrigerant number होता है इसका रशानिक नाम पहले नोट करिएगा यह होता है आपका इथाईल क्लोराइड याने कि जो हमारा R100 refrigerant number होता है इसका chemical name होगा वो होगा इथाईल क्लोराइड तो इसको आप नोट कर लीजेगा कि इसका होता है इथाईल क्लोराइड और इसका फार्मूला नोट करेंगे आप से पूछ ले तो यहाँ पर इसका फार्मूला यह पूछा गया है जो होता है आपका यहाँ पर option number आपका यहाँ पर correct हो जाएगा option number आपका तो यहाँ पर R100 जो राशानिक नाम होता है तो वो किसका होता है C2H5CL का जिसका जो केमिकल नेम होता है इसको नोट कर लीजेगा यह होता है आपका इथाइल कलोराइड चले नेक्स्ट अपने कोश्चन पे चलते हैं और जल्दी जल्दी कोश्चन सॉल करते हैं आपसे अग केमिकल नेम दिया गया है आपसे रैफ्रिजरेंट संख्या पूछी गई है चलिए इसका आंसर कमेंट करिए यहां पर चौर आप्शन दिये गया है उसके बाद मैं इसका आंसर आपको बताता हूं चलिए मैं इसको option बता देता हूँ आपको यहां पर देखे इसका chemical name भी दिया गया है और refrigerant number भी आपको दिया गया है जिसका नाम है आपका यहां पर CF4 का carbon tetrafluoride और यह जो carbon tetrafluoride होता है उसका जो refrigerant number होता है वो होता है R14 यानि कि यहां पर option A और B दोनों correct हो जाएगा आपसे पूछा गया है कि carbon tetrafluoride को कौन बताता है तो यह आपका CF4 होता है आपसे पूछ ले कि carbon tetrafluoride का जो है refrigerant number कौन सा होता है तो आपका R14 होता है तो यह दोनों आपके carbon tetrafluoride को प्रदर्शित करते हैं इसलिए आपका यहां पर जो option C होगा वो correct हो जाएगा चलिए next question पे friends आपके चलते हैं आपसे अगला question friends पूछा गया है कि पानी का refrigerant number क्या होता है आपसे पूछा गया है कि जो हमारा पानी होता है उसका refrigerant number क्या होता है चलिए comment करिए इसके बाद मैं इसका answer आपको बताता हूँ चलिए इसका answer देख लेते हैं जो हमारा पानी का refrigerant number होगा वो होगा R718 यानि की option A हमारा यहां पर correct answer हो जाएगा जो R717 होता है यह होता है अमोनिया जो और बात करें आपके R744 यह आपका होता है यह जो आपका R764 होता है वो आपका sulfur dioxide का refrigerant number होता है R744 यह आपका carbon dioxide होता है और R764 यह आपका sulfur dioxide होता है तो note कर लीजेगा चलिए अपने next question पर चलते हैं आपसे अगला question friends पूचा गया है कि methane का refrigerant संख्या कितना होता है तो आपका question देख लीजे इसका answer comment करिए फिर मैं इसका answer आपको बताता हूँ चलिए इसका answer देख लीजेगा जो हमारा question number 5 है इसका answer हो जाएगा R50 यानि कि refrigerant number 50 जो होगा वो methane की refrigerant को प्रदर्सित करता है यानि कि जो हमारा R15 संख्या है वो हमारी methane को denote करती है और इसका formula देख लीजे जो methane का answer आपका chemical formula होता है इसको note करिएगा यहाँ पर जो होता है CH4 यानि कि CH4 को हम methane कहेंगे और methane जो है वो R15 refrigerant number को denote करता है और आप से पूछ ले कि methane का जो chemical formula क्या होता है तो वो होता है आपका CH4 चलिए अपने next question पे चलते हैं आपका अगला question पुंशाग यहाँ फेंटS R500 जो रफ्रेज्रेंट होता है वो किस कीज़ का mixer होता है तो सबसे पहले फ्रेंटS जो हमारा R500 500 CHRIST होता है वह हमारा एक एयक टोप राफ्रींट येंट का एक कुदाहरा होता है तो सबसे पहले आप इसक नोट करेंगे जो हमारा आर 500 होगा वह एजो टोप राफ्रेजरेंट का झाल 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 प्रोपाइलिन ग्लाइकोल प्रोपाइलिन ग्लाइकोल आपका एक और होता है वो होता है प्रोपाइलिन ग्लाइकोल तो आपके चार मेन मुख्य इसको आप कह सकते हैं वो ब्राइन होते हैं आपसे पूचले की ब्राइन है क्या तो ब्राइन जो है एक प्रकार का मिक्सर होता है जिसमें पानी में उपर युक्त मात्रा में नमक को घुलाया जाता है यानि की पानी और नमक का जो उपर युक्त मिक्सर होता है वो ब्राइन कहलाता है और आपसे पूचले ब्राइन क्या उप्राइड होते तो बहुत सारे हैं लेकिन आपके जो में होते हैं वो होते हैं चारे और एक आपका होता है प्रोपाइलिन ग्लाइकोल चलिए next question पे चलते हैं आप से पोचा गया है कि मीथेन के आधार पर पर refrigerant संख्या क्या होती है question important है आपसे पूछा क्या है फ्रंस की methane के आधार पर refrigerant संख्या क्या होगी option आपके चार दिए गये है comment करकर आप बताईए यहां पर comment करिए तो फ्रंस जो आपका question number 10 है इसका answer हो जाएगा option number आपका पी correct answer हो जाएगा कि methane के आधार पर refrigerant संख्या कितनी होती है वो आपकी होती है दो चलिए next question पर चलते है फ्रंस वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा कोई बात नहीं आप वीडियो कन तक जरूर बने रहिएगा important question है आपके लिए आपसे अगला question पूछा गया है फ्रंस इथेन के आधार पर refrigerant संख्या कितनी होती है तो आपसे question पूछा गया है पहले में पूछा गया था मीथेन के आधार पर रैफरेजर्ट कितनी संख्या होती है वो होती है दो आपकी आपसे पूचा गया है कि एथेन के आधार पर रैफरेजर्ट संख्या कितनी होती है तो इसका जो आंसर हो जाएगा question number 11 का वहाँ पर आपका answer होगा option number C चलिए next question पूचा गया है कि निमन मेंसे कौँसा कथन सकते है यानि कि कौँसा आपका जो सिहाँ इसका पर समी करन्डिया गया है वो correct है चलिए इसका comment करी आंसर उसके बाद इसका आंसर मैं बताता हूं तो चलिए इसका आंसर देख लीजेगा आप लोग जो आपका question number 12 है इसका option number A correct answer हो जाएगा ये होगा B plus C plus D equals to 2A plus 2 तो ये आपका option number A correct हो जाएगा यहाँ पर इस question जो आपका friend समी करण है इस समी करण का प्रियोग कहाँ पर किया जाता है ये देख लीजेजे जो जो समी करण है आपका friend से इस से हम क्या निकाल सकते हैं कारवन के अड़ों के शंख्या निकाल सकते हैं जो हमारा A represent करता है B हमारा यहाँ पर represent करता है कि hydrogen की अड़ों की शंख्या C हमारा फ्लोरीन के अड़ों की शंख्या डिनोट करता है D हमारा क्लोरीन के अड़ों की शंख्या को डिनोट करता है तो इससे हम किसी भी प्रकार के अड़ों की शंख्या निकाल सकते हैं एक बार फिर से नोट कर लिजेगा जो हमारा C है वो कार्बन के अनो की संख्या को डिनोट करेगा और हमारा B है वो हाइडरोजन के अनो की संख्या को डिनोट करेगा C हमारा फ्लोरीन के अनो की संख्या को और D हमारा क्लोरीन के अनो की संख्या को डिनोट करेगा तो question number 12 का option number A correct हो जाएगा चलिए next question पर चलते हैं आपसे अगला question पूछा गया रैफ्रिजरंट ग्याद करने का सूत क्या होता है जो आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया भी है कि रैफ्रिजरंट कैसे ग्याद करते हैं आपने वीडियो नहीं देखी है तो देख लिजेगा आप वहां से रैफ्रिजरंट निकालना सीख जाएंगे तो आपका question नमबर 13 पूछा गया है कि रैफ्रिजरंट ग्याद करने का formula कौन से होगा तो यहाँ पर इसमें जो आपका option सही होगा वो option नमबर A आपका correct हो जाएगा तो इसका formula होगा रैफ्रिजरंट ग्याद करने का R A-1 B-2 और यह आपका C जहाँ पर frequency आपका fluorine के अड़ों की शंक्या को denote करता है आप इसको भूलिएगा मैं चलिए next question आपका दिया गया आपसे अगला question पूछा गया है C A H B F C C L D जो आपका फ्रेंट से फार्मूला होता है सामान या रासानिक सुत्र होता है जो रैफ्रिजरंट का उसमें A क्या होता है A आपका क्या denote करता भी मैंने पीछे बताया कि A हमारा क्या denote करता है चलिए इसका answer कमेंट करिएगा आप लोग चलिए देख लीजेगा इसका answer तो यहाँ पर C A H B F C C L D जो हमारा सामान राफ्रेंट फार्मूला होता है उसका राशानिक जहां पर A हमारा denote करता है कार्बन के अड़ों की संख्या को इसी तरह आपका अगला question पूछा गया है C A H B F C C L D में जो हमारा B क्या denote करेगा तो यह B हमारा denote करता है hydrogen अड़ों की संख्या को तो यहाँ पर आपका option number A correct हो जाएगा इसका 14 का और 15 वाले question का option number B correct हो जाएगा जिसमें हमारा B hydrogen के अड़ों की संख्या को denote करता है A हमारा कार्बन की अड़ों की संख्या को denote करता है आपसे अगला question भी पूछा गया है कि जो हमारा C है वो किसको represent करता है तो अभी मैंने पहले भी बताच दिया कि जो हमारा C है वो फ्लोरीन के अड़ों की संख्या को denote करता है तो यहाँ पर option number जो है जहाँ पर आपका C जो है C option correct हो जाएगा यहाँ पर आपका जो C है वो फ्लोरीन के अड़ों की संख्या को represent करता है एक बाद फिर से देख लीजिए A. हमारा हाइडरो कार्बन की अन्वो की शंख्या को रिप्रेजेंट करेगा B. हमारा हाइडरोजन की अन्वो की शंख्या को रिप्रेजेंट करेगा C. हमारा फ्लोरीन की अन्वो की शंख्या को रिप्रेजेंट करेगा चलिए नेक्स्ट कोश्चन पे चलते हैं आपसे अगला फ्रेंट्स question पूछा गया है कि जो हमारा D है समी करर नंबर जो हमारा दिया गया है C, A, H, B, F, C, C, L, D में जो हमारा C है वो क्या denote करता है तो जो C है आपका वो denote करता है फ्लोरीन के अड़ों की सुरी यहाँ पर D पूछा गया है फ्रेंट्स तो C तो आपके फ्लोरीन के अड़ों की संख्या को denote करता है लेकिन हापर पूछा गया है D तो जो आपका फ्रेंट्स D है वो क्लोरीन के अड़ों की संख्या को denote करता है तो option number D आपका इसका correct answer हो जाएगा चलिए next question देख लेते हैं का अगला question पूछा गया है कि R 22 जो रेफ्रेंट होता है उसके cylinder का रंग कैसा होता है important question है जरूर याद रखिएगा जो हमारा R 22 रेफ्रेंट होता है फ्रेंट्स उसका जो रंग होता है वो आपका होता है हरा रंग तो option number यह आपका यहां पर correct answer हो जाएगा R 22 cylinder का जो रंग होता है वो आपका हरा रंग होता है चलिए next question पर चलते है question number 19 आपका देख लेते हैं question पूछा गया है आपसे कि R 134 जो होता है उसका उबालक पॉइंट क्या होता है boiling पॉइंट क्या होता है यह पूछा गया है आपसे question number 19 में तो इस question का right answer जो होगा वो होगा option number C तो जो R 134 रेफरेजरेंट होता है इसका boiling point होता है वो minus 25 degree Celsius होता है चलिए आपका अंतिव question आज का देख लेते हैं question पूछा गया है कि R 11 जो रेफरेजरेंट होता है वो उसका यहां पर रेफरेजरेंट number पूछा गया है तो इसका जो option हो जाएगा वो correct हो जाएगा option number A जानी कि जो हमारा R 11 राइफरिजेंट होगा उसका जो राइफरिजेंट नंबर होगा वो होगा फ्रेयान तो यहां तक फ्रेंट्स आपके कोश्ण कंपलीट हो चुके हैं, उम्मिद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करकर आप जरूर बताना आ आप पढ़ते रहें दोस्तों को भी वीडियो को जरूर सेयर करिए और आप हमारे टेलीग्राम को जरूर जोइन करें इसकी पीडियाप जो है वहाँ पर प्रोवाइड करा दूँगा तो टेलीग्राम लिंक जो है आपको यहाँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल तो आप जाकर प्लेलिस्ट में पर्टिकुलर सब्जेट के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है आप जरूर देखिएगा चलिए मिलते हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले इंपॉर्टन्ट कुस्चन के साथ तब तक के लिए टाटा बाइबाइबाइट टेक केर झाले नेलिस्ट लोग्वित आपसे ने Wassil ju freelance आपसे मिलते हम आपसे गपस के लूर्टन के साथ हम आपसे तब वगले समय में आपसे के साथ लिएयोग फित ने तुम辉ले शरु़र्टन के साथ मतुछिएग छकर प Tabii से वी खाले स्गले साथ आपसे जापसे हम आपसे पला